नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। नीतीश सरकार ने अवैध खनन रोकने के लिए बनाया प्लान। बिहार में Panchayat उपचुनाव के लिए आज से नामांकन शुरू। बिहार ग्लोबल इन्वेस्टर समिट में 300 से अधिक निवेशक लेंगे हिस्सा। बिहार ग्रामीण कार्य विभाग में होगी दो पदों पर भर्ती। आईसीसी रैंकिंग में नंबर एक बनने पर फूले नहीं समा रहे रवि बिश्नोई। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। नीतीश सरकार ने अवैध खनन रोकने के लिए बनाया प्लान। बिहार में बालू के अवैध खनन पर नकेल कसा जा सके, इसके लिए बिहार सरकार की ओर से अपनी तैयारियां शुरू कर दी गई है। बता दें कि सरकार की ओर से प्रदेश में बालू खनन से जुड़े संवेदनशील स्थलों की पहचान होगी और साथ ही इनकी कड़ी निगरानी भी की जाएगी। इसके लिए यहाँ चेक पोस्ट बनाए जाएंगे। यह जिलों में बनने वाले चेक पोस्ट योजना का ही विस्तारित रूप होगा। मालूम हो कि मुख्य सचिव आमिर सुबहानी की अध्यक्षता में हुई बैठक में दिशा निर्देश देते हुए संवेदनशील स्थलों की नए सिरे से पहचान करने को कहा गया था। ऐसे में मुख्य सचिव के निर्देश के बाद खान एवं भूतत्व विभाग के द्वारा इस संबंध में पहल शुरू कर दी गई है। बता दें कि राज्य के 10 जिलों के लिए खास कार्य योजना तैयार की गई है, जिसमें पटना, रोहतास, औरंगाबाद, भोजपुर, बांका, जमुई, सारण, नवादा, कैमूर और गया जिला शामिल है। बिहार में Panchayat उपचुनाव के लिए आज से नामांकन शुरू। आज यानी कि 9 दिसंबर 2023 से बिहार में Panchayat उपचुनाव के लिए नामांकन की प्रक्रिया शुरू हो गई है, जो कि 15 दिसंबर तक सुबह 11 बजे से शाम 4 बजे तक चलेगी। वहीं इसके बाद नामांकन पत्रों की जांच 16 दिसंबर से 18 दिसंबर तक की जाएगी, जिसके बाद 20 दिसंबर तक प्रत्याशी अपना नामांकन वापस ले सकते हैं। बता दें कि यह चुनाव कुल 1675 पदों के लिए होना है। इसमें सबसे ज्यादा ग्राम कचहरी पंच 1241 पदों के लिए चुनाव होंगे। वहीं इसके लिए मतदान की प्रक्रिया 28 दिसंबर को होगी। इसमें ईवीएम से मतदान कराया जाएगा और फिर 30 दिसंबर को सुबह 8 बजे से वोटों की गिनती होगी। चुनाव निष्पक्ष हो, इसके लिए राज्य निर्वाचन आयोग की तरफ से face detector machine, biometric machine का उपयोग सभी बूथों पर किया जाएगा। BPSC ने जारी कर दी शिक्षक भर्ती परीक्षा की आंसर की। बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा द्वितीय अध्यापक नियुक्ति परीक्षा के लिए पहले दिन आयोजित की गई पिछड़ा अति पिछड़ा वर्ग के अनुसूचित जाति जनजाति वर्ग कल्याण विभाग के स्कूलों में प्रधानाध्यापक तथा संगीत व कला विषय के शिक्षकों के लिए परीक्षा का सेटवार प्रश्न पत्र और औपबंधिक उत्तर website पर अपलोड कर दिए गए हैं। ऐसे में वो अभ्यर्थी जो इस परीक्षा में शामिल हुए थे वह इसे डाउनलोड कर अपने उत्तर का मिलान कर सकते हैं। बता दें कि अभ्यर्थी आंसर की चेक करने के लिए आधिकारिक website H T T P S colon slash slash W W W dot B P S C dot B I H dot N I C dot in slash पर जा सकते हैं। वहीं आयोग की ओर से जल्द ही provisional answer key के विरुद्ध अभ्यर्थियों से आपत्ति स्वीकार की जाएगी। बिहार में रद्द होगी एक हजार सात सौ तिहत्तर भूमि व भवनहीन स्कूलों की स्वीकृति। बिहार में बिना भूमि और भवन की व्यवस्था के खोल दिए गए राज्य के एक हजार सात विद्यालयों का वजूद खत्म होने वाला है। बता दें कि सरकार के द्वारा ऐसे स्कूलों को पास के उन स्कूलों में मर्ज किया जाएगा जहां आधारभूत संरचना ठीक ठाक है। इन स्कूलों के शिक्षकों को भी नए सिरे से पदस्थापन पर काम किया जा रहा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बिहार में प्राथमिक और मध्य विद्यालयों की संख्या सत्तर हजार है, जिनमें प्राथमिक विद्यालयों की संख्या अड़तीस हजार और मध्य विद्यालयों की संख्या बत्तीस हजार है। मालूम हो कि बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे से ही अपनी जमीन अपना भवन का सपना दिखाया जा रहा है, लेकिन आज इतने सालों के बाद भी राज्य में एक हजार सात सौ तिहत्तर स्कूल ऐसे हैं जिनके पास अपना भवन नहीं है। बिहार ग्लोबल इन्वेस्टर समिट में 300 से अधिक निवेशक लेंगे हिस्सा। 13 और 14 दिसंबर को बिहार की राजधानी पटना में होने वाले बिहार बिजनेस कनेक्ट 2023 में शामिल होने के लिए राज्य के बाहर विदेश सहित के करीब 300 से अधिक निवेशक हिस्सा लेने वाले हैं। इसके लिए निवेशकों के द्वारा ऑनलाइन पंजीयन कराया जा चुका है। ऐसे में इन सभी निवेशकों के लिए पटना शहर के सभी बड़े होटल, सर्किट हाउस और रेस्ट हाउस बुक हो चुके हैं। राज्य के बाहर देश के और 15 देशों के कॉरपोरेट प्रतिनिधि नहीं ठहरेंगे। मालूम हो कि इसमें राज्य के अंदर से भागीदारी करने वाले उद्यमियों की संख्या 600 से अधिक बताई जा रही है। आधिकारिक जानकारी के मुताबिक बिहार से बाहर राज्य के 23 लाख से अधिक प्रवासी पेशेवर है जो बिहार में निवेश के लिए किसी भी कंपनी के लिए फायदे का सौदा साबित होंगे। मालूम हो कि जानकारी के मुताबिक प्रस्तावित ग्लोबल समिट में भागीदारी के लिए राज्य सरकार पूरे युद्ध स्तर पर लगी हुई है। बिहार ग्रामीण कार्य विभाग में होगी दो हज़ार दो सौ इकसठ पदों पर भर्ती। बिहार ग्रामीण कार्य विभाग में दो हज़ार दो सौ इकसठ नए पदों पर बहुत जल्दी बहाली होने वाली है। बता दें कि ग्रामीण सड़कों की गुणवत्ता और बेहतर करने के लिए ग्रामीण कार्य विभाग का नए सिरे से पुनर्गठन किया गया है। पहले इसके तहत विभाग में छह हज़ार दो सौ चौवालीस पद थे, लेकिन अब इनमें दो हज़ार दो सौ इकसठ नए पदों को सृजन किया गया है। ऐसे में अब विभाग में कुल आठ हजार छह सौ तिरासी पद हो गए हैं। बता दें कि पुनर्गठन से संबंधित विभागीय संकल्प जारी किया गया है। मालूम हो कि विभाग में निम्न वर्गीय लिपि की संख्या अभी चार सौ चौरानवे है, जिसमें 425 की वृद्धि करते हुए 919 कर दी गई है। शोध सहायक 26 के बदले 128 होंगे। प्रयोगशाला सहायक के 42, अमीन की संख्या निन्यानवे की वृद्धि की गई है। बच्चा राय के ठिकानों पर ईडी की छापेमारी। बिहार के वैशाली में आज सुबह करीब साढ़े आठ बजे से ईडी की टीम के द्वारा शिक्षा माफिया बच्चा राय के स्कूल, कॉलेज, घर समेत कई ठिकानों पर छापेमारी की जा रही है। बता दें कि सुबह सुबह छापेमारी से हड़कंप मच गया है। मालूम हो कि पुलिस की टीम और ईडी की टीम मिलाकर लगभग पचास लोगों के द्वारा छापेमारी को अंजाम दिया जा रहा। मालूम हो कि ईडी के द्वारा इससे पहले बच्चा राय के खिलाफ आय से अधिक संपत्ति के मामले में इसके जमीन पर कब्जा कर लिया गया था, लेकिन, लेकिन बाद में बच्चा राय के द्वारा ईडी की ओर से जब्त की गई संपत्ति पर अपना कब्जा करना शुरू कर दिया गया, जिसके बाद ईडी की ओर से इस मामले में भगवानपुर थाना में 24 नवंबर को आवेदन किया गया। इस जिससे इस मामले में 29 नवंबर को प्राथमिकी दर्ज की गई।
Bihar के गया ओटीए में हुआ पासिंग आउट परेड। आज यानी कि 9 दिसंबर को Bihar के गया में स्थित देश के तीसरे आर्मी प्रशिक्षण केंद्र से आज देश को 121 नए सैन्य अधिकारी मिले हैं। वहीं सात सैन्य अधिकारी मित्र देशों को भी मिले हैं, जिसमें भूटान के पांच और वियतनाम के दो शामिल हैं। दरअसल आज गया ऑफिसर ट्रेनिंग अकादमी में चौबीसवां पासिंग आउट परेड आयोजित किया गया, जिसमें मुख्य अतिथि के रूप में नौसेना प्रमुख एडमिरल आर हरि कुमार शामिल हुए। उन्होंने पासिंग आउट परेड को सलामी दी। वहीं बता दें कि आज देश को जो एक सौ इक्कीस नए सैन्य अधिकारी मिले हैं, उनमें Bihar के तीन, यूपी के 27, असम के दो, दिल्ली के छह, हरियाणा के 10, हिमाचल प्रदेश के छह, कर्नाटक के दो, केरल के चार, मध्य प्रदेश के छह, महाराष्ट्र के चार, पंजाब के पांच, राजस्थान के नौ, तेलंगाना के एक और झारखंड के तेरह शामिल हैं। दूसरे के बदले BPSC टीआरई दो परीक्षा देते पकड़े गए चार मुन्ना भाई। बीते दिन Bihar के स्कूलों में शिक्षकों की नियुक्ति के लिए BPSC की ओर से ली जा रही दूसरे चरण की भर्ती परीक्षा के दूसरे दिन कड़ी सुरक्षा के बीच चार मुन्ना भाई को पकड़ा गया है, जो दूसरे अभ्यर्थी के बदले परीक्षा देने पहुंचे थे। बता दें कि इस बात की जानकारी BPSC के अध्यक्ष अतुल प्रसाद के द्वारा दी गई है। उन्होंने एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर कहा है कि टीआरई दो परीक्षा में आज चार धोखेबाज पकड़े गए, दो दरभंगा में और एक एक औरंगाबाद और सहरसा में। वहीं इस संबंध में BPSC के सचिव रवि भूषण के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि शिक्षक भर्ती परीक्षा के दौरान कदाचार के आरोप में दरभंगा से दो, औरंगाबाद व सहरसा से एक एक सस्पेक्ट को पकड़ा गया है। इन पर संबंधित जिला पदाधिकारी कार्रवाई कर रहे हैं। दरभंगा में प्राथमिकी दर्ज की गई है। विजय सिन्हा ने किया चार दिवसीय लघु उद्योग मेला का शुभारंभ। बीते दिन Bihar की राजधानी पटना के ज्ञान भवन में लघु उद्योग भारती Bihar प्रदेश इकाई द्वारा एमएसएमई मंत्रालय के सहयोग से आयोजित चार दिवसीय लघु उद्योग मेला का नेता प्रतिपक्ष विजय कुमार सिन्हा, विशिष्ट अतिथि एमएसएमई पटना के निदेशक प्रताप कुमार और पटना के मेयर सीता साहू के द्वारा संयुक्त रूप से दीप प्रज्वलित कर विधिवत रूप से उद्घाटन किया गया। इस दौरान नेता प्रतिपक्ष विजय सिन्हा के द्वारा कहा गया कि लघु उद्योग भारती संस्था देश के लाखों करोड़ों नौजवानों को रोजगार देने का काम कर रहा है। महिला उद्यमी को भी प्रोत्साहित करके महिला सशक्तिकरण का एक माध्यम यह बन गया है। यह मेला बेहतर उद्यमी संबंधों के अनुकूल वातावरण में एक अहम भूमिका निभा रही है। मिड डे मील खाने से इक्यावन बच्चों की बिगड़ी तबीयत। Bihar के पश्चिम चंपारण जिले के मझौलिया प्रखंड के परसा उत्क्रमित मध्य विद्यालय में मिड डे मील खाने से इक्यावन बच्चों की तबीयत बिगड़ गई, जिससे कि विद्यालय में अफरा तफरी का माहौल बन गया। मिली जानकारी के अनुसार मिड डे मील खाने से बच्चों के पेट में जोर का दर्द उठने लगा और वो बेचैन हो गए, जिसके बाद विद्यालय में मौजूद कुल एक सौ बावन बच्चों को शक के आधार पर आनन फानन में अस्पताल में भर्ती कराया गया, लेकिन इन सब में तीन बच्चे को परिजनों के कहने पर बेतिया स्थित जीएमसीएच रेफर कर दिया गया। वहीं बच्चों की बिगड़ी हालत की खबर सुन मुखिया शिवशंकर ठाकुर भी मौके पर पहुंचे और मझौलिया थाने सहित अस्पताल प्रबंधन को सूचित किया गया।
आंगनवाड़ी सेविका सहायिका की हड़ताल खत्म। Bihar में पिछले इकहत्तर दिनों से चल रही आंगनवाड़ी सेविका सहायिका की हड़ताल बीते दिन खत्म हो गई है। बता दें कि Bihar के मुख्यमंत्री Nitish kumar के आश्वासन के बाद आंगनवाड़ी सेविका सहायिका के द्वारा हड़ताल को खत्म कर काम पर लौटने का फैसला लिया गया है। संयुक्त संघर्ष समिति के द्वारा राज्य के सभी आंगनवाड़ी सेविका सहायिका को काम पर वापस लौटने को कहा गया। मालूम हो कि आंगनवाड़ी सेविका सहायिका के द्वारा मानदेय बढ़ाने समेत अपनी चार सूत्री मांगों को लेकर पिछले इकहत्तर दिनों से सरकार के खिलाफ हड़ताल किया जा रहा था। वहीं इस दौरान कई आंगनबाड़ी सेविका सहायिका के द्वारा RJD दफ्तर के बाहर भी जोरदार हंगामा किया गया था, जिसमें पुलिस के द्वारा करीब 2000 आंगनबाड़ी सेविका सहायिका के खिलाफ केस भी दर्ज किया गया था। तेजस्वी के मैरिज एनिवर्सरी पर लालू परिवार ने बालाजी का किया दर्शन। आज यानी कि 9 दिसंबर को Bihar के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव की शादी की दूसरी सालगिरह है। ऐसे में आज पूरे लालू परिवार के द्वारा तिरुपति बालाजी का दर्शन किया गया। बता दें कि इसकी तस्वीर आज तेजस्वी यादव के द्वारा एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर शेयर की गई है। उन्होंने तस्वीर शेयर करते हुए लिखा है कि आज सवेरे आंध्र प्रदेश के तिरुमाला पर्वत स्थित उत्कृष्ट शिल्प कौशल के अद्भुत उदाहरण एवं भक्ति, विश्वास और श्रद्धा के प्रतीक भगवान श्री तिरुपति बालाजी मंदिर में सब परिवार पूजा अर्चना व दिव्य दर्शन कर सकारात्मक ऊर्जा एवं आशीर्वाद प्राप्त किया तथा गर्भगृह में विराजमान भगवान वेंकटेश्वर से समस्त प्रदेशवासियों के सुख, शांति, समृद्धि और कल्याण के लिए मंगल प्रार्थना की। आज शादी की सालगिरह के विशेष दिन पर बेटी कात्यायनी का मुंडन संस्कार भी संपन्न हुआ। सकारात्मक ऊर्जा उत्सर्जित करने वाले पौराणिक, ऐतिहासिक व आध्यात्मिक स्थलों की यात्रा ज्ञानार्जन, शुभता, दिव्य हस्तक्षेप, आध्यात्मिक सांत्वना, आत्म साक्षात्कार, ध्यान और परमात्मा से जुड़ने का जरिया व्यक्तिगत व सामुदायिक विकास तथा मानव जीवन के मूल उद्देश्य की गहराई को समझने की चाह रखने वालों के लिए एक मार्गदर्शन के रूप में भी कार्य करती है। दरभंगा एम्स को लेकर संजय झा का बयान। Bihar के दरभंगा में एम्स निर्माण को लेकर Bihar सरकार में मंत्री संजय झा के द्वारा कहा गया कि केंद्र सरकार की ओर से एम्स निर्माण को लेकर जो भी मांग की गई थी वो सभी मांग Bihar सरकार की ओर से स्वीकार कर ली गई है। उन्होंने कहा कि बेसिक बात यही है कि शोभना में अब Bihar का दूसरा एम्स बनेगा और उनकी तरफ से जो भी डिमांड की गई है Bihar सरकार वह सब कुछ करके देगी। उन्होंने कहा कि Bihar सरकार मिट्टी भराई पर 309 करोड़ रुपए की राशि खर्च करेगी। इसके अलावा फोर लेन सड़क भी बनाकर जल्द से जल्द दे दी जाएगी। दरभंगा एम्स 750 बेड का अस्पताल होगा और इस पर केंद्र सरकार एक हजार तीन सौ इकसठ रुपए खर्च करेगी। उन्होंने कहा कि पत्र दे दिया गया है तो जल्द ही टेंडर और अन्य चीजों की फॉर्मेलिटी भी पूरी कर ली जाएगी। आईसीसी रैंकिंग में नंबर एक बनने पर फूले नहीं समा रहे रवि बिश्नोई। आईसीसी के द्वारा हाल में जारी की गई पुरुष टी ट्वेंटी आई रैंकिंग में नंबर एक गेंदबाज बनने के बाद युवा भारतीय स्पिनर रवि बिश्नोई फूले नहीं समा रहे। बता दें कि बीसीसीआई के द्वारा एक वीडियो पोस्ट किया गया है जिसमें रवि बिश्नोई कहते नजर आ रहे हैं कि यह एक खास एहसास है। मैंने कभी सपने में भी नंबर एक गेंदबाज बनने के बारे में नहीं सोचा था, लेकिन अब मैं नंबर एक पर हूँ तो मुझे अच्छा महसूस हो रहा है और मैं उम्मीद करता हूँ कि यह प्रदर्शन जारी रखूंगा और टीम को जीत दिलाने में मदद करूंगा। मैंने पंद्रह फरवरी को डेब्यू किया था और इस सफर में उतार चढ़ाव आए, लेकिन पिछला एक से डेढ़ साल अच्छा रहा है क्योंकि मुझे कुछ अच्छे मैच खेलने का मौका मिला। इस दौरान मैंने एशियाई खेलों में और एशिया कप में भी खेला। उन्होंने कहा कि मुझे अवसर मिले हैं और जब मुझे अवसर मिलेंगे तो मुझे अच्छा खेलने की उम्मीद है। यह पिछले पाँच सालों की मेहनत का फल है। अब तक सब कुछ अच्छा रहा है और मैं इसका आनंद ले रहा हूँ। अब बढ़ते हैं आज के पांच सवाल की ओर। हमारा पहला सवाल है, बिहार बिजनेस कनेक्ट 2023 का आयोजन कब होने वाला है? ऑप्शन ए 21 और 23 दिसंबर, ऑप्शन बी 18 और 19 दिसंबर, ऑप्शन बी 15 और 16 दिसंबर, ऑप्शन डी 13 और 14 दिसंबर। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी 13 और 14 दिसंबर। अगला सवाल, बिहार में कितने स्कूल भूमि और भवनहीन हैं? ऑप्शन ए एक हजार सात सौ तिहत्तर, ऑप्शन बी दो हजार, ऑप्शन सी दो हजार चार सौ छप्पन, ऑप्शन डी दो हजार आठ सौ चालीस। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए एक हजार सात सौ तिहत्तर। अगला सवाल, बिहार में Panchayat उपचुनाव के लिए मतदान की प्रक्रिया कब होगी? ऑप्शन ए 16 दिसंबर, ऑप्शन बी 18 दिसंबर, ऑप्शन सी 28 दिसंबर, ऑप्शन डी 30 दिसंबर। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी 28 दिसंबर। अगला सवाल, आंगनबाड़ी सेविका सहायिका की हड़ताल कितने दिनों से चल रही थी? ऑप्शन ए 16 दिनों से, ऑप्शन बी 71 दिनों से, ऑप्शन सी 28 दिनों से, ऑप्शन डी 80 दिनों से। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी इकहत्तर दिनों से। अगला सवाल, शिक्षा माफिया बच्चा राय के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज कब की गई थी? ऑप्शन ए 16 नवंबर, ऑप्शन बी 7 नवंबर, ऑप्शन सी 28 नवंबर, ऑप्शन डी 29 नवंबर। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी 29 नवंबर। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है बिट्टू कुमार, रमन कुमार, धीरज कुमार, नुन्नू कोलू कुमार, लक्ष्मी नारायण मिश्रा, ऋषिकेश शाह, राजेश सूरी सुमन, कुमार कौशल सिंह, अनवर करीम खान, राजकिशोर महतो, विजेंद्र सिंह, सोनल ठाकुर, नौसद राजा, गुड़िया कुमारी मौर्य, रंजीत मिश्रा। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके क्षेत्र के सरकारी स्कूलों में मिलने वाली मिड डे मील की गुणवत्ता कैसी होती है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।